हेलो एवरिवन वल्कम टू माई योट्यूब चैनल आप सभी को स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में और जैसे कि आपको पता है कि ALP का फोटो और साइन अपडेट करने का आपशन मिला था 27 से 31 के बीच में स्टूडेंट इसको अपडेट कर सकते हैं अब कल से काफी सारे स्टूडेंट के कॉमेंट आ रहे थे कि सर जिनको मेल मैसेज नहीं आया है वो लोग क्या करें और काफी सारे वो स्टूडेंट भी थे जिनको यही समझ में नहीं आ रहे था कि उनके पास मेल मैसेज क्यों आया है क्या चेक करना इस वीडियो में आगे आपको बताऊंगा बेना स्किप किये वीडियो का एंट तक जरूर देखें और चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं आरपेफ कॉंस्टेबल की तैयारी करने के लिए सबसे बेस्ट बुक की जो चक्षू परकाशन की तरफ से आती है देखो इस सिंगल बुक में आप लोगों को जर्नल अवेर्नेस, मैथमेटिक्स और रीजनिंग का पूरा कंटेन्ट देखने को मिल जाता है पच्ची सो से ज़्यादा MCQ कोशन विद स्वालेशन मिलते हैं पांच सौल पेपर मिलते हैं और बीस प्रेक्टिस सेट भी आपको इस बुक में देखने को मिल जाते हैं आरपेफ का जो नगया रिक्रूटमेंट आया है और रेलवी जर्नल अवेरिनेस की सेपरेट बुक मिलती है जिसमें 6000 से ज़्यादा MCQ आपको देखने को मिल जाते हैं इन सबी बुक्स को परचेज करने का डारेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर नजदी की बुक्स टोर से भी आप इनको परचेज कर सकते है तो देखो अपडेट क्या है मैं आपको बता देता हूँ जिन स्टूडेंट के पास भी मेल और मैसेज आया था कि आपके फोटो साइन में कोई प्राबलम है और आपको वो चेंज करना है अब उन में से बहुत सारे स्टूडेंट इस बात को लेकर परिशान थे कि मैंने सेम फोटो साइन टेक्निशन में भी अप्लाई किया है सेम फोटो साइन से मैंने आरपिफ में भी अप्लाई किया है अब थोड़ा था कल वाली वीडियो मैंने आपको बताया था काफे student परिशान थे कि sir कहीं मेरा form वहाँ पर भी reject ना हो जाए तो एक बड़ा update यहाँ पर देखो क्या है कि जिस student ने अभी ALP में मालों कि उसके sign में कोई problem थी और उसने अपने sign को update किया है sign उसने change कर दी है तो technician के form में और RPF के form में automatic उसके sign चेंज हो जा रहे है अब यह मैं आपको किस आदार में बता रहा हूँ देखो एक student है विराट सिंग इनके signature पहले इस तरह के थे ठीक है और इनके पास mail message आया है इनको समझने है कि photo की वज़े से है या फिर sign की वज़े से है तो इन्होंने यहाँ पर अपने photo और sign दोनों change कर दी है sign यह देखो यहाँ पर disjoint letter में है मैंने इनको यही बुला था कि आपके sign disjoint letter में है इसलिए आपका form में यह दिक्कत आ रही है अब इन्होंने दूसरे जो sign है वो इस तरह से किये यह disjoint letter नहीं है अब जैसे इन्होंने यहाँ पर यह LP में अपने sign को update किया और जब उसके बाद इन्होंने log in कर गए technician और आरपीएफ का अपना form चेक किया तो वहाँ पर इनके sign automatic change हो गए यानि कि जो पहले disjoint वाले sign थे वह change होकर अब यह वाले sign वहाँ पर show हो रहा है तो इससे मतलब क्या है कि railway नहीं यहाँ पर एक shortcut लिया है कि देखो अभी वह क्या करते है अगर technician के अगसे फिर आपको link देदेगी उसको update करो उसके बाद RPF के लिए अलग से देज़े तो बहुत ज़्यादा time waste होता और इस बार जो एक ही link से सारी चीज़े हो रही है एक account बनाके सारी चीज़े कराई जा रही है SST के तरह तो उसका यही benefit है कि जैसे यहाँ पर इन्होंने ALP में अपना sign change किया तो वो technician में automatic हो गया और RPF में automatic हो गया तो अब RPF और technician में उनका form reject नहीं होगा नहीं railway को ऐसा कोई link देना पड़ेगा तो यह कहीं ने कहीं एक अच्छी पहले railway की तरफ से अब जिन लोगों के पास भी mail और message आया था अगर वो इस बात को लेकर परिशान है कि मेरा technician और RPF के form में क्या होगा तो वो simply login करके और अपना वहाँ पर check कर सकते हैं तो वहाँ पर maximum chances है कि आपके भी sign change हो गए होगी क्योंकि यह student जो है इनके हाँ पर change होए है तो यह समस्य आपके खतम होगी और time भी यहाँ पर save हो गया बाकि जिन लोगों के पास कोई mail message नहीं है उनको तो गवराने की कोई बात ही नहीं है क्योंकि आपका form पहले से accept हो चुगा है ठीक है तो एक छोटा सा update था और यह update आपके लिए जानना जरूरी था ऐसी updates आपको मारे चैनल में लगतार मिलते रहते हैं इसलिए आप चैनल को subscribe कर लीजिए